नमस्कार दोस्तों, मौसम विभाग को लेकर अभी अभी की सबसे बड़ी खबर देश का एकमात्र चैनल है जिस पर मौसम से जुड़ी बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी आप तक अपडेट की जाती है। साथ ही बता दें, बंगाल की खाड़ी से एक चक्रवाती तूफान उठा है। इसकी वजह से आगामी 48 घंटों में लगभग 8 राज्यों में कहीं पर भारी बारिश तो कहीं पर ओलावृष्टि के संकेत मौसम विभाग के द्वारा जारी किए गए हैं। ऐसे में दोस्तों किसान भाइयों का बेहद नुकसान होने वाला है। तो आइए जान लेते हैं कहाँ कहाँ पर भारी बारिश होगी, कहाँ पर ओलावृष्टि होगी और कहाँ पर फसलों को ज़्यादा नुकसान होगा। दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई शहरों में तेज हवाओं के चलते मौसम खुशनुमा रहने की उम्मीद है। मौसम विभाग की माने तो उत्तर भारत में 25 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। मौसम विभाग की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक दिल्ली समेत कई शहरों में तेज हवाओं से ठंड की वापसी हुई है। इसके अलावा देश के उत्तर पश्चिमी और मध्य भाग में दिन और रात के तापमान में वृद्धि होगी। अगले दो से तीन दिनों के दौरान गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख, जम्मू कश्मीर और अरुणाचल प्रदेश के ऊपरी इलाकों में हल्की बारिश और हिमपात होने की संभावना है। तो दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ मैं क्लियर कर दूँ कि जो उत्तर भारत है इसमें दिल्ली, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश, यहाँ पर आगामी 48 घंटों में लगभग 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने वाली हैं। दिल्ली सहित पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश में आगामी दो से तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री की बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। वहीं गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, झारखंड और पश्चिमी बंगाल में न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री की गिरावट आने की संभावना है। मौसम से जुड़ी सभी राज्यों के बिल्कुल लेटेस्ट और सटीक जानकारी पाने के लिए चैनल अभी ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें तथा आप हमारी वीडियो किस राज्य से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में हमें अवश्य बताएं। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।